हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Investment के लिए ज़्यादा कमाई वाले शेयर कैसे चुने। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक आप लोग जरूर देखिए और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, अगर आप लोग share bazar में काम करते हैं तो आपके मन में ये सवाल ज़रूर आता होगा कि Investment के लिए ऐसे शेयर आप कैसे चुने जिनमें कम रिस्क हो और मुनाफा होने की संभावना ज़्यादा हो। तो दोस्तों, ऐसे शेयर चुनना काफ़ी कठिन भी हो सकता है जिनमें मुनाफा होने की संभावना ज़्यादा हो और जोखिम बहुत ही कम हो। अगर आप सही तरीके से चलेंगे तो यहाँ शेयर मार्केट में आप अच्छा पैसा भी बना सकते हैं। बस आपको पता होना चाहिए कि निवेश के लिए शेयर कैसे चुने और वो कौन सा तरीका है जिससे कम रिस्क में ज़्यादा पैसे बनाया जा सकता है। आपको कभी भी टिप्स के आधार पर निवेश नहीं करना है। बहुत सारे टिप्स प्रोवाइडर आपको मिल जाएंगे, लेकिन आपको उनकी बातें नहीं माननी है और रिश्तेदारों के बताए टिप्स को भी आपको अच्छे से समझने के बाद ही उसमें निवेश करना है, वरना निवेश नहीं करना है। इसी प्रकार आपके ब्रोकर और कई बार कई सारी वेबसाइट होती है और कुछ लोग कॉल भी करते हैं जो कि निवेश यानी कि Investment के टिप्स आपको मैसेज पे भेजते हैं, लेकिन उनकी बातों में ना आए। और सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप खुद से सीखें और खुद Investment कीजिए। तो यही सबसे अच्छा तरीका है पैसे बनाने का share bazar में, वरना ये टिप्स प्रोवाइडर की बातों में आपका लॉस ही होगा, कभी भी प्रॉफिट नहीं होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले सीखने के लिए आपको fundamental analysis को समझना पड़ेगा। अगर आप स्टॉक पिक को सीखना चाहते हैं कि अच्छे स्टॉक कैसे चुने, तो इसमें आपको ये देखना होगा कि कंपनी लगातार अच्छे फाइनेंशियल नतीजे दे रही है या नहीं दे रही। आप तीन से पाँच साल तक के नतीजे भी देख सकते हैं इसके लिए कंपनी के। कंपनी अगर मजबूत नहीं है तो उसमें निवेश ना कीजिए। इसके लिए आपको जांचना होगा कि उस कंपनी को कुछ चीज़ों में बता रहा हूँ जो कि आपको ध्यान रखनी चाहिए कि कंपनी को कैसे पता करते हैं, कैसे fundamental analysis करते हैं अच्छी कंपनियों चुनने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको जो देखना होगा कंपनी चुनने के लिए वो होता है ई पी एस। तो ई पी एस क्या होता है इसके बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों, ई पी एस यानी कि कंपनी की कुल शुद्ध लाभ, यानी कि जो कंपनी को प्रॉफिट होता है जिसमें से हर शेयर के हिस्से में कितनी रकम आएगी उसी को अर्निंग पर शेयर यानी कि ई पी एस कहते हैं। अगर दस करोड़ रुपए की पूंजी वाली कंपनी जिसके दस रुपए की कीमत वाले एक करोड़ शेयर है और वो कंपनी बीस करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ यानी कि प्रॉफिट कमाती है तो उसकी प्रति शेयर अर्निंग यानी कि अर्निंग पर शेयर रूप होगी बीस रुपये। तो ये हमने कैसे कैलकुलेट किया, ये हमने बीस करोड़ लिए उसको एक करोड़ से डिवाइड कर दिया तो हमारे पास ई पी एस आ गया बीस रुपये। इसी तरह से आप किसी भी कंपनी का ई पी एस निकाल सकते हैं या फिर आपको वेबसाइट पर किसी भी कंपनी का ई पी एस आसानी से पता चल जाएगा। दोस्तों ई पी एस आप सालाना ही नहीं बल्कि आप तिमाही नतीजे यानी कि जो तीन मंथ के क्वार्टर रिजल्ट होते हैं उसमें भी देख सकते हैं कि कंपनी का ई पी एस लगातार बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा। इसका सीधा मतलब है कि अगर कंपनी की कमाई बढ़ रही है तो शेयर भी भविष्य में बढ़ेगा ही। तो इसी तरह से आप ई पी एस को ज़रूर देखें शेयर बाय करने से पहले। उसके बाद जो आपको चीज़ देखनी है वो है पी ई रेशियो। दोस्तों पी ई रेशियो का सबसे पहले हम फॉर्मूला समझ लेते हैं कि ये कैसे कैलकुलेट होता है। तो दोस्तों पी ई रेशियो निकालने के लिए आपको मार्केट प्राइस लेनी होगी। आपको एक मार्केट प्राइस चाहिए और जो ई पी एस जो कि अर्निंग पर शेयर हमने पिछले बात की हमने पीछे, उसको आपको डिवाइड कर देना है मार्केट प्राइस से, तो मिलेगा आपको P E ratio. P E ratio का मतलब होता है कि एक रुपये कमाने के लिए आप कितना रुपये कंपनी को दे रहे हैं। तो दोस्तों अगर किसी कंपनी के शेयर की कीमत सौ रुपये है तो ये हो गई उसकी मार्केट प्राइस, मतलब मार्केट में हाल में उसकी कीमत सौ रुपये है। उसके बाद अगर आपका ई पी एस है पाँच रुपये तो उसका पी ई रेशियो होगा सौ रुपये जो कि हमने ले ली मार्केट प्राइस। उसके बाद हमको उससे डिवाइड कर देना है पाँच जो कि है हमारा ई पी एस, तो बीस होगा हमारा पी ई रेशियो। तो ऐसे आप पी ई रेशियो निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर कंपनी का पी ई रेशियो अपने उद्योग में दूसरी कंपनियों के मुकाबले कम है तो शेयर के बढ़ने की संभावना ज़्यादा हो सकती है, लेकिन सिर्फ ई पी एस और पी ई रेशियो के आधार पर आप निवेश नहीं ना मत कीजिए। और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो कि आपको स्टॉक पिक करने में देखनी पड़ती है। तो दोस्तों एक बुक वैल्यू भी आपको पता होनी चाहिए, तो उसके बारे में मैं, मैं बता देता हूँ कि बुक वैल्यू क्या होती है। दोस्तों बुक वैल्यू असल में कंपनी के खातों में वो वैल्यू होती है जो कि किसी कंपनी को अगर बेचा जाए तो उसकी संपत्तियों से देनदारियां घटाकर प्रति शेयर कितना भुगतान प्राप्त होगा ये होती है। किसी शेयर की बुक वैल्यू उसकी शेयर कैपिटल और जनरल रिजर्व को तोड़कर कुल शेयरों की संख्या से विभाजित करने के बाद यानी कि डिवाइड करने के बाद पता किया जा सकता है। अगर बुक वैल्यू कंपनी के हिसाब से सही है तो आप उसमें निवेश कर सकते हैं। बुक वैल्यू का अगर आप सीधा मतलब समझना चाहिए तो ये होगा कि अगर कोई कंपनी है वो कल अपना बिजनेस बंद कर रही है तो उसके पास कितनी प्रॉपर्टी है और कितना उस पर कर्ज है। अगर वो अपनी सारी प्रॉपर्टी और सब कुछ बेच दे और उसमें से अगर वो कर्ज निकालती है और जितना उसे प्रॉफिट होता है या फिर लॉस होता है उसमें से जितने उसके शेयर धारक है, जितने उसके शेयर बिके हैं, उन शेयरों से आप डिवाइड कर दीजिए तो आपके सामने बुक वैल्यू आ जाएगी कि ये है इसकी एक्चुअल प्राइस। तो बुक वैल्यू का मतलब यही है कि अगर कंपनी बंद हो जाती है तो शेयर होल्डरों को कितना पैसा वापस मिलेगा। तो इस बात का भी आप ज़रूर ध्यान रखें।
उसके बाद है दोस्तों डिविडेंड और बैलेंस शीट, इसको भी आपको ज़रूर समझना चाहिए। दोस्तों डिविडेंड क्या होता है? तो दोस्तों डिविडेंड में कंपनी अपने मुनाफे का कुछ हिस्सा अपने शेयर धारकों को दे देती है। मान लीजिए कोई कंपनी है जो कि हर साल एक करोड़ रुपए कमाती है, लेकिन अब उस कंपनी के मैनेजमेंट जो कि उस कंपनी को चला रहे हैं उन लोगों ने डिसाइड किया कि एक करोड़ में से सेवेंटी परसेंट यानी कि सत्तर लाख रुपए हम अपने पास रखते हैं कंपनी को और ज़्यादा आगे बढ़ाने के लिए, और बाकी के जो तीस लाख रुपए है वो जिन जिन लोगों ने हमारे शेयर में इन्वेस्ट किया है उनको एक डिविडेंड के रूप में दे देते हैं, यानी कि लाभ के रूप में उनको दे देते हैं। तो वो तीस लाख रुपए वो लोग लाभ के रूप में आपको दे देंगे जिन लोगों ने उनके शेयर खरीदे हैं, तो इसी को डिविडेंड कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों बैलेंस शीट की बात करें तो इसमें आप कंपनी के बारे में पता कर सकते हो और उनके प्रॉफिट और लॉस के बारे में भी जान सकते हो। दोस्तों बैलेंस शीट के ऊपर एक अलग वीडियो भी बन सकती है पूरा, क्योंकि ये बहुत डिटेल कॉन्सेप्ट है, इसमें आपको अच्छे से समझना पड़ेगा। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। उसके बाद आपको देखना है दोस्तों कि कंपनी क्या काम करती है। सिर्फ टूल्स का इस्तेमाल कर से आप पैसा नहीं बना सकते, आपको उस कंपनी की फ्यूचर ग्रोथ और कंपनी के काम को भी जानना चाहिएगा। अगर आपको कंपनी के बारे में ही पता नहीं होगा तो आपका इन्वेस्टमेंट किसी काम का नहीं है, ये आप सबसे पहले समझ लीजिए। दोस्तों आपको ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि जिस शेयर में आप निवेश कर रहे हैं वो कंपनी क्या बनाती है या कौन सी सेवाएं देती है। कई प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जो हमारे और रोज़मर्रा के कामों में भी उपयोग होते हैं, उनके बारे में हमें अच्छी तरह से समझ होती है। तो आप जिस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहते हैं वो कंपनी क्या करती है, इसकी आपको बहुत अच्छे से समझ होनी चाहिए कि वो कंपनी जिस पर आप पैसा लगा रहे हैं वो कंपनी खुद पैसा कैसे कमाती है। तो इतना अगर आपने समझ लिया तो आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों मोबाइल बनाने वाली और मोबाइल सेवा देने वाली कंपनियां अलग अलग होती है, तो इन दोनों का डिफरेंस आपको समझना होगा। उसी प्रकार मोबाइल सेवा देने वाली और मोबाइल टावर को मेंटेन करने वाली कंपनियां भी अलग अलग होती है। उसी प्रकार अगर हम देखें तो तेल प्रोसेस कंपनियां और तेल की मार्केटिंग करने वाली कंपनियां भी अलग अलग होती है। तो कंपनी के बिजनेस को समझना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप उसमें निवेश करना चाहते हैं तो। तो हमेशा अपने जिसके शेयर भी आप लेना चाहते हैं आपको उतना पता तो होना ही चाहिए कि वो कंपनी क्या काम करती है जिससे वो पैसा कमाती है, तो इतना ज़रूर जानिए। उसके बाद दोस्तों आप कंपनी का भविष्य देखिए। भविष्य आप उसके पास्ट परफॉर्मेंस और उसकी आज की जो स्थिति है जो हमने एनालाइज किया, जो हम ई पी एस और प्राइस टू अर्निंग रेशियो और ये सब देखकर हम पता लगा सकते हैं, उनकी बैलेंस शीट रीड करके और मैनेजमेंट एनालिसिस करके हम पता लगा सकते हैं कि कंपनी की फ्यूचर में ग्रोथ क्या होगी और इंडस्ट्री क्या बोलती है, क्या वो आज जो बना रही है वो सामने बिकेगा। दोस्तों जो कंपनी पहले अच्छी थी उस कंपनी का भविष्य कैसा होगा ये भी आपको समझना बहुत ही ज़रूरी होता है। क्या कंपनी उत्पादन लंबे समय तक प्रयोग होने वाला है, अगर कंपनी कोई चीज़ बना रही है तो क्या वो लंबे समय तक चलेगा, ये भी आप ध्यान रख ले। कंपनी कोई ऐसा उत्पादन तो नहीं बनाती जो कुछ सालों में प्रयोग होना बंद हो जाएगा। अगर कंपनी कोई ऐसी चीज़ बनाती है जो कि कुछ सालों बाद जिसकी डिमांड उतनी रही नहीं रहेगी जितनी आज है, तो वो कंपनी फ्यूचर में लॉस में आ सकती है। दोस्तों, बदलती तकनीक के ज़माने में ये जानना हमको बहुत ज़रूरी होता है कि समय हमेशा बदलता रहता है, तो कंपनी के भविष्य को लेकर हमें चिंता होनी चाहिए और हम कंपनी के भविष्य को अच्छे से जान लेने चाहिए कि आज जो इसकी स्थिति है कल वैसी ही रहेगी या इससे भी अच्छी हो सकती है। ये आप तभी समझ पाओगे जब आपको उसका बिजनेस के बारे में पता होगा। तो सबसे पहले मैंने जो आपको बताया कि आपको उस कंपनी का बिजनेस पता होना चाहिए कि वो कैसे पैसे कमाती है। उसी के बाद आप उसका फ्यूचर देख सकते हैं कि वो कंपनी आगे चलेगी या नहीं चलेगी। तो इसी तरह आप कंपनी का भविष्य पता कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, बिजनेस में लीडर है या नहीं वो कंपनी, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, ऐसी कंपनी जिसको उसके कंपटीटर हरा ना सकते हो, और अपने आसपास देखिए आप लोग, आपको कई प्रोडक्ट्स ऐसे मिल जाएंगे जो कि घर घर में उपयोग होते हैं। आपको ऐसी कई कंपनियां मिल जाएगी जिनका अपने उद्योग में बोलबाला रहता है और कोई भी प्रतिद्वंदी उनके नज़दीक नहीं पहुंच सकता। अगर आपने जो कंपनी चुनी है वो अपने एक भले से छोटा सेक्टर हो, लेकिन अगर उसमें लीडर है तो उस कंपनी की ग्रोथ होने की संभावना बहुत ही बढ़ जाती है। उसके बाद आप देखिए कि कंपनी क्या अलग कर रही है दूसरे के मुकाबले। दोस्तों, क्या कंपनी कोई ऐसा काम कर रही है जो कोई नहीं कर रहा और उस बिजनेस में कोई सर्विस सेंटर या फिर नेटवर्क या कोई प्रोडक्ट कॉपीराइट है जिसे कोई दूसरा बना ही नहीं सकता। अगर आपकी कंपनी में ऐसा कुछ है तो ऐसी कंपनियां अपने बिजनेस में लीडर बन सकती है, इसमें कोई शक की बात नहीं होती। अब देखना है जो आपको देखना है वो है कंपनी का कर्ज। दोस्तों, कंपनियां अपने विस्तार के लिए कर्ज लेती है, यानी कि अपनी कंपनी को बढ़ाने के लिए कर्ज भी लेती है। इसमें आप देखिए कि कंपनी कितना ब्याज दे रही है और वो उसके प्रॉफिट के मुकाबले कितना है। मतलब कंपनी प्रॉफिट के मुकाबले अगर ज़्यादा ब्याज दे रही है सामने वाले को तो वो कंपनी अच्छी नहीं है। वहीं अगर कंपनी ब्याज कम दे रही है, उसको प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है तो वो कंपनी सही है। दोस्तों, ज़्यादा कर्ज वाली कंपनियों से बचकर रहना चाहिए, ये हमेशा सही नहीं होती। इसलिए सही ये होगा कि आप ज़्यादा ब्याज वाली कंपनी के चक्कर में ना पड़े। उसके बाद आपको मैनेजमेंट का एनालिसिस करना होगा कि मैनेजमेंट कैसा है। दोस्तों, एक अच्छी मैनेजमेंट टीम ही एक अच्छी कंपनी और नतीजे दे सकती है। यानी कि जिस भी कंपनी को आप खरीद रहे हैं उस कंपनी में कौन उस कंपनी को चला रहा है, ये मैनेजमेंट उनका कौन है, इसके बारे में आप सब जान लीजिए। अच्छी टीम अचानक आने वाले संकटों से भी आपको बचाती है और कंपनी को नई ऊंचाइयों पर भी ले जाने में सक्षम होती है। अगर जो कंपनी आपने चुनी है उसका मैनेजमेंट पावरफुल और अच्छा है तो वो कंपनी की ग्रोथ ज़रूर करेगा। तो इस बात का आप ध्यान रखें।
उसके बाद लास्ट में जो आपको ध्यान रखना है वो है बोनस। दोस्तों कंपनी का बोनस और डिविडेंड का रिकॉर्ड भी आपको हमेशा देखते रहना चाहिए। अगर मैनेजमेंट की नीति लगातार बोनस देने की है और ये बोनस देने की कोशिश कर रहे हैं तो ये कंपनी के भविष्य में भी ऐसा ही करने की संभावनाओं का प्रतीक भी हो सकता है। दोस्तों शेयर खरीदने से पहले अगर आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो आपको शेयर आपको अच्छा मुनाफा कमा के ज़रूर देंगे। तो इन बातों का ध्यान आप लोग ज़रूर रखिएगा। और दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। और ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें।